Hello everyone, welcome back to my channel. आज डे ट्यूसडे है और आज अर्ली मॉर्निंग शूटिंग स्टार्ट कर रही हूँ मैं। सुबह का वक्त है और सुबह मैं जल्दी उठती हूँ छः बजे तक, तो आज मैं सुबह उठी गई थी। घर की झाड़ू लगा चुकी हूँ मैं और नहाना हो गया है मेरा। आज मैंने शैम्पू किया है और नहाने के बाद सबसे पहला मुझे चाय चाहिए, तो मैं अदरक डाल करके अपने लिए चाय बनाने वाली हूँ। रूटीन मेरा डेली यही रहता है क्योंकि हस्बैंड का टिफ़िन रहता है, उनका नाश्ता रहता है और मुझे मॉर्निंग में ही करना होता है। काफ़ी दिनों बाद आज मैं मॉर्निंग वाली शूटिंग कर रही हूँ। ज़्यादातर अभी कुछ दिनों से डिनर टाइम में करती थी मैं शूटिंग, क्योंकि पूरी फैमिली एक साथ होती है, और या फिर लंच में शूट किया है मैंने। मैंने अपनी चाय बनाने के लिए फ्रिज से दूध निकाला है और दूध का छोटा वाला बर्तन इसलिए निकाला है क्योंकि वो पहले वाला दूध रहता है ना, कई बार दूसरे बर्तन में जो पलट के रखा रहता है, चाय के लिए मैं वही दूध यूज़ करने लगती हूँ। और अदरक कद्दूकस कर रही हूँ मैं, अदरक कद्दूकस करके डालती हूँ ज़्यादातर। सुबह का नाश्ता भी बनाना है और हस्बैंड को टिफ़िन के लिए लेकर जाना है, वो भी मुझे बनाना है। फ्रिज में रखी हुई थी गोभी तोरई, तो बच्चों ने बोला gobhiparatha खाएंगे, तो वो तो बाद में बनाऊंगी मैं। पहले मैंने ब्रेड निकाली है और ये है आलू मसाला। तो मैं सबसे पहले नाश्ते के लिए सैंडविचेस बना रही हूँ। ये आलू का मसाला बनाया था मैंने कल। कई बार आलू का मसाला बच जाता है तब तो मैं बनाती ही हूँ सैंडविच, और कई बार मैं इंटेंशनली भी करती हूँ थोड़ा ज़्यादा आलू, क्योंकि आलू के सैंडविच बच्चों को पसंद होते हैं। और जब मैंने आलू कल फ्राई किए थे, मसाला बनाया था, थोड़ा ज़्यादा बनाया था, तो ये लेफ्ट ओवर का ये वाला यूज़ मैं करती हूँ, अक्सर करती हूँ। सूखी सब्जी अभी आ रही ना सर्दियाँ, आलू मटर की सूखी सब्जी बनेगी तो मैं अक्सर थोड़ी ज़्यादा सी बना लेती हूँ, क्योंकि थोड़ी बचती है और थोड़ी में कुछ काम होता नहीं है, तो इतनी बचे एटलीस्ट कि नाश्ता बन जाए। तो बस ब्रेड स्लाइस के बीच में डाल करके मैंने ये ऐसे पैक कर दिया है, तो ये सैंडविच की तैयारी हो गई है। पर मैं तवे पे घी लगा के तभी सेकूंगी जब सब नाश्ते के लिए टेबल पे आने लगेंगे। तो चार सैंडविचेस तैयार हैं, दो दो पीसेस हो जाएंगे इसको कट करके, तो नाश्ते का काम हुआ। थोड़ा सा चेंज भी मिल जाता है अलग से, जैसे कभी सैंडविच बनाना हो, शुभम अक्सर आलू के सैंडविच के लिए बोलता है, फिर आलू बालो और बनाओ। <laughs> तो इस तो इतनी सुबह सुबह वाले में पहले से अगर नहीं सोचा है तो मुझे ये वाला शॉर्टकट अच्छा लगता है। अब मैं अपनी चाय ले रही हूँ। सुबह ठंडा है मौसम और सर धुल के नहाया है तो और भी ठंडा ठंडा लगता है ना।
फ्रिज से मैंने गोभी का फूल निकाल के बाहर रखा हुआ है, ये धुला हुआ था और धुला ही है, कल धुल बुल के रखा था सब मैंने। आटा निकाला है थाली में, थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ मैं और पानी डाल के आटा गूँथ रही हूँ। भले ही थोड़ी देर से मुझे पराठे बनाने हैं, लेकिन मैं आटा पहले से भिगो के इसलिए रख रही हूँ क्योंकि आटा नरम हो जाता है, तो जो स्टफ पराठे वगैरह हम लोग बनाते हैं ना, तो जितना अच्छा आटा गूथा हुआ रहता, नरम रहता है, तो पराठे बहुत अच्छे बनते हैं। सॉफ्ट रहता है आटा और बेलने में दिक्कत नहीं होती, फटता नहीं है फिर स्टफ पराठे। अब मैंने आटा ढक करके साइड में रखना है और ये जो गोभी है इसे मैं कद्दूकस कर रही हूँ, क्योंकि सुबह के हमारे काम तो हो चुके हैं। अब वही होता है जब हस्बैंड का भी सुबह फ़ोन शुरू रहते हैं उन लोगों के, जब वो नहा लेते हैं तब मैं समझती हूँ कि अब वो टेबल पे आने वाले हैं, तो उस टाइम पर ही नाश्ते का एकदम तैयारी रहती है। और आज बच्चे भी पापा के साथ टेबल पर नाश्ता करने वाले हैं, क्योंकि शुभम का तो फेवरेट है सैंडविच, और सैंडविच गर्म ही अच्छे लगते हैं। मैंने अदरक, हरी मिर्ची और ये गोभी कद्दूकस करके रखी है। अब मैंने तवा रखा है गैस पर और उसमें घी डाला है और दोनों ही साइड से अच्छे से ब्रेड स्लाइस सेकनी है मुझे। मेरे पास ना इलेक्ट्रिक टोस्टर ही है, सैंडविच टोस्टर बनाती हूँ मैं उसमें कभी कभार, लेकिन पता नहीं क्यों अब जब जब से एक आध बार ऐसे तवे पे सेक लिए ना तो मज़ा आ गया, मतलब इसमें ज़्यादा अच्छे लगने लगे हैं। उसमें भी सेक जाते हैं, पीसेस कट हो जाते हैं ट्रायंगल शेप में, पर इसमें ही कर ले रही हूँ मैं। और वो भी ला के यहाँ पे प्लग करके लगा के जहाँ इंडक्शन रखा है वहाँ पर ही प्लग होता है। ये देखो अच्छे से ब्रेड स्लाइस सेक गई हैं और ये हमारा सैंडविच तैयार हो गया। जब भी सैंडविच खाओ मुझे पुराने दिनों की याद आ जाती है, बचपन की हम लोगों का, मतलब हम लोगों के टाइम पर हमारा फेवरेट नाश्ता यही होता था। आजकल तो बच्चों के पास वैरायटी है, उनकी चॉइसेस इतनी बढ़ गई हैं, इतने सारे ऑप्शंस हैं उनके पास, इसलिए हमारे पास तो कुछ नहीं था। बुकनू पराठा हर दिन मिल जाता था, कभी कभार सैंडविच मिलते थे, तो हम लोगों के लिए ये बड़ी चीज़ थी <laughs> हमारे बचपन में सैंडविच मिलना। बाकी बुकनू पराठा खूब मिलता था, नमक अजवाइन की पूरियाँ मिलती थी नाश्ते में, सब्जी पराठा तो बिना मांगे मिलता था रोज़ का रोज़। हमारी जॉइंट फैमिली थी तो सब्जी रोटी सब्जी पराठा सुबह से <laughs> और कभी कभार नमक अजवाइन की पूरियाँ और सैंडविच मतलब पार्टी स्पेशल दिन। तो आज ये बना है, मुझे बड़ा पसंद है और ये मैंने रखा टेबल पर। और अब इन सब के लिए दूध बना रही हूँ, क्योंकि दूध अगर मैं ये कह दूँ ना सैंडविच अभी खा लो थोड़ी देर से दूध पी लेना, ये बच्चे तो मांगने वाले नहीं और मैं भूल जाती हूँ, इसलिए दूध भी निकाला। हस्बैंड तो खैर सुबह साथ मतलब नाश्ते के साथ लेते ही हैं, और इन दोनों को भी मैंने अभी दिया है। ये टाइम होता है हमारे यहाँ बिल्कुल। और मेरे दिमाग पे घंटी लटकी हुई है टिफ़िन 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 वाली <laughs> तो मुझे वो भी फटाफट से पूरा करना है।
ये मैंने गोभी ग्रेट करके रखी थी और अदरक, हरी मिर्ची। तो अब मैंने कढ़ाई में सरसों का तेल गरम किया है थोड़ा सा और एक चम्मच डाला है मैंने जीरा। हरी मिर्ची कटी हुई और अदरक कद्दूकस किया हुआ डालेंगे। थोड़ी सी हींग डाल रही हूँ मैं। अगर आप प्याज पसंद करते हैं तो डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर प्याज और लहसुन का यूज़ नहीं कर रही हूँ। और ये पराठे बहुत ही जल्दी बनते हैं। विंटर सीज़न आ रहा है, कई बार गोभी की सब्ज़ी खा के भी बोर हो जाएँ या कुछ चेंज खाने का दिल करे ना, तो फिर आप ये गोभी के पराठे बना सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर हल्दी पाउडर आधा चम्मच, धनिया पाउडर एक चम्मच डाला है, छोटी चम्मच जो मैं यूज़ करती हूँ मसालों में, और आधा चम्मच से थोड़ा कम ही मैंने लाल मिर्ची डाली है, क्योंकि मैंने हरी मिर्ची डाली है, बस थोड़ा सा लाल मिर्ची। और ये गरम मसाला डाला है वन फोर्थ टी स्पून। अब सभी सूखे मसालों के साथ ही तुरंत मैंने ये गोभी डाल दी है, क्योंकि तेल अच्छा खासा गर्म है, सूखे मसाले जले ना, फटाफट से आंच धीमी करके सबको मिक्स कर लेना है। इसी टाइम पर नमक भी स्वाद के अनुसार डाल दें, जिससे गोभी हमारी जल्दी से पक जाएगी और वो जैसे ही पकेगी ना, थोड़ा सा क्वांटिटी कम होगी। सबको डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे, भून लेंगे अच्छे से गोभी को। और इसमें पानी की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, बस आंच आप धीमी रखो, ऑयल भी बहुत ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है। अब इसे ढक देंगे, बस धीमी आंच में ये गोभी पक जाएगी। कुछ ही मिनट लगते हैं, बीच बीच में आप चेक करते जाएं और खोल करके फिर उसको मिक्स कर लें। अगर ज़रा सी भी हल्की सी लग रहा है कि थोड़ा सा भी और कमी है, थोड़ा सा और करना चाहें तो आप भून सकते हैं, या हाफ कुक हाफ कुक भी किया आपने तो भी चलता है, इसमें बहुत ज़्यादा नहीं दिक्कत, क्योंकि पराठे जब सेकते हैं तब भी वो स्टफ पराठे होते हैं तो तवे पर भी सिकता है अच्छे से। ये देखिए गोभी का मसाला हमारा खूब अच्छे से भुन गया है, तैयार हो गया है। मतलब पानी नहीं रहना चाहिए, मॉइस्चर पूरा इसका ख़त्म हो जाना चाहिए, तो बस गोभी पकी जाती है। और अब मैंने कटा हुआ हरा धनिया डाला है। gobhiparatha, मूली के पराठे विंटर सीजन में तो जैसे कि जान है, मटर के पराठे, मतलब जब सब्जियां इतनी आती हैं इस सीजन में, और सब्जियां तो रोज़ ही खानी है विंटर सीजन में, बच्चों को खिलाना है और उनको जिस भी तरह से पसंद आए उस तरह से खिलाना है उन्हें बस। अब मैंने लास्ट में धनिया पत्ता डाल के मिक्स किया और कढ़ाई से गोभी का जो मिक्सचर है इसे मैं इस टिफिन में डाल रही हूँ। मतलब स्टील के डब्बे हैं ये मेरे, ये ज़्यादातर किचन में मैं यूज़ करती हूँ। छोट थोड़ी चीज़ है तो डब्बों में डालती हूँ, ज़्यादा होता है तो डोंगे में निकालती हूँ अक्सर ना। और ये ऐसे रख दिया, इससे ये आराम रहता है तो ढक के चीज़ें रखी रहती हैं किचन में, और जो बचा कुचा तो फ्रिज में पहुंचाने में आराम रहता है। अब मैंने दही निकाली है फ्रिज से, तो ये दही कल की है, मतलब मैं डेली दही जमाती हूँ ना थोड़ा सा, तो ये दही मैं निकाल।
तो सारी दही मैंने यूज़ कर ली है, सिर्फ़ एक चम्मच दही बचा के रखी है क्योंकि मुझे दही जमानी है और इस दही को मुझे फेंटना है। तो अब मैंने इसमें करीब एक कटोरी पानी डाला है। ये एक कटोरी से ज़्यादा की दही है और लेकिन पानी मैंने एक कटोरी डाला है और दही काफ़ी गाढ़ी है, इसलिए अब मैंने पानी डाल करके इसको ब्लेंड किया है। तो ये मतलब अच्छा जैसा मुझे चाहिए वैसा ही तैयार हो गया है। अब इसमें मैंने डाला है रायता मसाला। तो एक छोटी चम्मच भर के मैंने रायता मसाला डाला है। रायता मसाले की रेसिपी मैं ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ। और ये है पुदीने का पाउडर। ये मैंने पुदीना पीस के रखा है, वो डाला है मैंने। और लाल नमक डाला है दही में टेस्ट के अकॉर्डिंग। और यहाँ पर एक डेढ़ चम्मच के करीब मैं चीनी डाल रही हूँ। हल्के सा मीठापन आएगा, बहुत मीठा नहीं लगेगा। और अब मैं बूंदी डाल रही हूँ। मतलब फाइनली बूंदी का रायता बन गया, है ना? और थोड़ा शॉर्ट में रेसिपी बतानी ही पड़ जाती है, कुछ न्यू व्यूवर्स हों तो अचानक से डोंगे में रायता कैसे आ गया। <laughs> अब मैंने हरा धनिया भी डाला है और ये हमारा रायता तैयार। ये रायता इतना टेस्टी होता है ना, आप सिंपल से पराठों के साथ, दाल चावल के साथ बना लो बस मतलब हो गया। मेरे लिए तो मतलब मेरा तो काम बन जाता है। थोड़ी सी हींग डाली है मतलब पहले राई जीरे से तड़का बनाया है, फिर उसमें हींग डाली है और लाल मिर्ची थोड़ी सी पाउडर डाला है और ये तड़का डाल दिया है। फीका रायता भी अच्छा लगता है, लेकिन पता नहीं क्यों हम लोगों को एक आदत सी बनी हुई है ना तो हम लोगों को तड़का डाल के रायता मतलब अब कंप्लीट लगता है। कभी मैं ऐसे शॉर्टकट में जल्दी बना के रख भी दूँ ना तो कोई ना कोई बीच में कूद पड़ता है। आज आपने तड़का नहीं लगाया मतलब मैं समझ जाती हूँ कि मैं बच नहीं सकती, शॉर्टकट मारना नहीं चाह मतलब चाहूँ तो नहीं कर सक पाती हूँ मैं। तो मैंने लगा ही दिया है तड़का। और अब ये हो रही है बर्तनों की धुलाई, क्योंकि मैंने अभी शूटिंग नहीं की थी फटाफट से, क्योंकि हस्बैंड का टिफ़िन देना था तो वो गोभी के पराठे और बूंदी का रायता टिफ़िन में लेकर के गए हैं और सैंडविच और दूध उन्होंने नाश्ते में लिया था। और शूटिंग मैंने अभी इसलिए नहीं की थी, एक तो वैसे भी देर हो चुकी थी, सुबह वाले में बड़ी बड़बड़ रहती है, या तो मैं पहले से शुरू करूँ, सात बजे से स्टार्ट करूँ, तब हो पाता है मेरा उनके टाइम से मतलब उनका नौ बजे का टाइम का काम हो जाए और मेरी शूटिंग भी साथ साथ चलती रहे। तो मैं बताऊँगी, अभी बच्चों के लिए बनाऊँगी ना तब दिखाऊँगी। तो इसीलिए मुझे मालूम था बच्चों को अभी खाना नहीं है, वो थोड़ा देर से खाएँगे बच्चे, जब खाएँगे तब मैं गर्म पराठे सेकूँगी। पूरा सर्दियों अब यही हाल है, चाहे दिन में हो चाहे रात में, गर्म खाना हर कोई पसंद करता है।
और सुबह के टाइम पर मेरा डेली सबसे इम्पोर्टेंट काम होता है कि हस्बैंड का टाइम से नाश्ता टिफ़िन हो जाए, उसके बाद फिर मैं चाहे कुछ भी करती रहूँ, मतलब अपने मन का, तो फिर दिन मेरा होता है। तो अब मैं अपना आगे काम कर रही हूँ। सुबह नहाने का सबसे बड़ा फ़ायदा होता है, सुबह जल्दी नहा लिया कि फिर टाइम से देव पूजा हो जाती है। अगर कभी मुझे देर हो जाए सुबह नहाने में, फिर भूख लगने लगती है काम <laughs> करते करते, तो मैं पहले ही नाश्ता कर लेती हूँ। लेकिन चूंकि आज मुझे भूख नहीं लग रही थी तो मैंने नाश्ता नहीं किया और अब मैं जा रही हूँ दिया बत्ती करने। तो वही जो हमारा दिया आरती का टाइम रहता है, तुलसी जी का दीपक जलाना और हमारा देवघर में दीपक जलाना, शॉर्टकट में ही पूजा हो पाती है मेरे से, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं दे पाती हूँ मैं अब। पहले जैसे हम पाचुरा रहते थे तो केंद्र मेरा डेली जाना होता था, सुबह और शाम दोनों टाइम की आरती मैं अटेंड करती थी। सोचो मैं खुद याद करती हूँ तो मुझे हैरानी होती है टाइम से बिल्कुल। और रंगोली कल की बनी हुई थी तुलसी जी के सामने, तो मैंने नहीं हटाई थी क्योंकि बिल्कुल सही है, कई बार पक्षी हिला जाएं तो थोड़ी बिखर जाए तब हटा लेते हैं और वरना नहीं हटाते हैं। और कार्तिक मास है इन दिनों, जितना हो सके अपने से जितना कर सके सबको करना चाहिए। सुबह जितना नहाना है, सुबह शाम तुलसी जी के आगे दीपक रखना है। और अखंड दीप जो जलाती हूँ मैं कांसा वाला देवघर में, वो तो हमारा सुबह से शाम तक चलता ही रहता है। और आरती करना है और जो पाठ करने हैं, और एक प्रज्ञा विधन स्तोत्र होता है वो बच्चों को पढ़ना अच्छा रहता है। और कार्तिक मास में तो सुबह जल्दी ही उठते हैं सब लोग। और जो उमर का पेड़ होता है ना, औदुम्बर का पेड़, जो हमारे केंद्र में स्वामी समर्थ केंद्र से जुड़े हुए हैं जो लोग, वो जानते होंगे, केंद्र में वही पेड़ जरूर रहता है क्योंकि उसमें दत्त भगवान का वास होता है, ब्रह्मा विष्णु महेश। तो प्रज्ञा विधन स्तोत्र बच्चों को पढ़ने के लिए बोलते हैं, तो वही मैं शुभी को बता रही थी। ज़्यादातर लोग कहते हैं आपकी लिपसिंग अलग रहती है, वॉइस ओवर। एक्चुअली जैसे हॉल में शुभी बैठी है, पढ़ रही है वो, और मैं उससे बातें कर रही हूँ, तो इसलिए वो मेरे मुंह चलता रहता है। <laughs> अब मैंने दूध निकाला है फ्रिज से, दूध को हल्का गर्म किया है, मतलब गर्म नहीं किया है, नॉर्मल किया है, क्योंकि फ्रिज का ठंडा दूध और एक जो नॉर्मल सा दूध होता है बिना फ्रिज में रखा हुआ, वैसा वाला किया है। और छोटी भगोनी में मैं दही जमा रही हूँ, ऐसे ताज़ी दही जमाती हूँ थोड़ा सा कि ख़त्म हो जाए। सर्दी के दिन ज़्यादा दही का यूज़ भी नहीं होता, जैसे लस्सी वस्सी नहीं बनती ना, इसलिए अब मैं दही कम जमाने लग रही हूँ। तो ये छोटी भगोनी एकदम फिक्स रहती हैं। और इसमें मैंने एक चम्मच दही डाली। सुबह रायता बनाया तो मैंने दही एक चम्मच याद से हटा के रखी थी और ये मैंने दही लगा दी। सुबह ही मैं हमेशा दूध में दही लगाती हूँ, तो जिससे कि शाम तक दही जम जाती है। हर हाल में कुछ भूल चूक भी हुई, मतलब शाम से लेके रात तक में तो दही जमी जानी है। ओवरनाइट में दही नहीं रखती बाहर, दही जम जाएगी शाम को तो उसे फ्रिज में रख दूंगी। और अब मैंने फिर से अपने लिए एक शिफ्ट चाय बना ली है <laughs> चाय और अब मेरा नाश्ता। और ऐसा मेरा कंपलसरी नहीं है कि मैं नाश्ता नहीं करूं और सिर्फ पूजा करके ही नाश्ता करूं, ना कि सिर्फ ऐसा कि मैंने आज ऐसा किया, वो मेरी भूख के ऊपर है। अगर मुझे सुबह कभी भूख लग गई तो मैं पहले नाश्ता कर लेती हूँ, और अगर नहाना नहीं हो पाया किसी वजह से तो फिर नाश्ता करके फिर बाद में पूजा कर लेते हैं। आज हो गया सब टाइम से तो मैंने बाद में नाश्ता कर लिया, भूख नहीं लग रही थी। और मैंने आज कुछ प्लांट्स भी लगाए हैं। ये जो मैंने मंगाए थे ना हैंगिंग वाले पॉट, इनमें मैंने आज ये मनी प्लांट लगाया। पहले कुछ दिनों पहले से मैंने मनी प्लांट को पानी में डाल के रखा था, एक छोटी सी शाखा, उसमें जड़ें आ गई हैं, उसके बाद मैंने उसको मिट्टी में डाला है, फिर वो जल्दी ग्रो करेगा। और मैं गई थी ना नर्सरी, कुछ प्लांट्स लाई थी मैंने, मिनी चांदनी लगाई थी छोटी वाली, खूब अच्छा खिलता भी था, सीढ़ी पे जब रखा था, धूप नहीं मिली इसको तो ये खराब हो गया है, तो मैं इसको हटा रही हूँ, सूख गया है, तो अब मैं इसमें ये लगा रही हूँ। ये बहुत फैलता है, इसमें छोटे छोटे से पीले पीले फूल होते हैं और जैसे ऑफिस टाइम होता है ना, ऐसे फैलता है ज्यादा, वैसा है ये। तो अभी फिलहाल के लिए मैं लगा रही हूँ, वैसे मैं अब जाऊंगी किसी दिन नर्सरी। अब मेरी वो वैगो खराब हो गई थी, सही हो गई ना स्कूटी, तो अब जाऊंगी किसी दिन तो फिर लाऊंगी कुछ प्लांट्स विंटर्स के हिसाब से। सीजनल पौधे रहते हैं तो वो जल्दी लगते भी हैं और अच्छे भी लगते हैं, कुछ ऐसे कलरफुल फूल निकलते हैं ना इन दिनों विंटर्स में। और ये ऑफिस टाइम है, सुबह जो खिलते हैं छोटे छोटे से फूल, पिंक रेड, फिर शाम तक मुरझा जाते हैं, तो छोटे छोटे रहते हैं। ये भी खूब फैलता है, दो चार डंठल भी लगा दी ना तो बस पूरा पॉट ऐसे फैलता है, बढ़ता है। तो यही सब लगा रही हूँ, हल्के भी रहते हैं ये पौधे और छोटे छोटे से ये पॉट हैं हैंगिंग वाले, तो यहाँ रेलिंग में टांगने के लिए, तो ये सब काम कर रही हूँ मैं। उसके बाद मिट्टी के काम हो जाए, फिर वो बालकनी की धुलाई होती है, तो आराम से सब काम होते चले जाते हैं। ये टाइम सुबह का ना, जैसे ज़्यादा काम नहीं है किचन में या घर में, तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम मिल जाता है। ये मैंने टांग दिया यहाँ पर, इनमें हुक हैं तो बस ये ऐसे यहाँ पर रेलिंग के लिए सही है। और प्लांट्स के लिए अक्सर व्यूवर्स पूछते हैं ना, देखो दाल चावल धुलते हैं ना हम लोग किचन में, तो उसका पानी आप किसी बर्तन में रख लो, वो पानी आप पौधों में डाल सकते हैं। जो हम लोग ताक बनाते हैं, मतलब घी बनाते हैं, ताक निकलता है, वो पानी भी आप डाल सकते हैं अगर आपको यूज़ नहीं करना है खाने के लिए, तो पौधों में बहुत ही अच्छा रहता है, प्लांट्स ग्रो करते हैं। और मूंगफली के छिलके तो मैंने बताया था खाद के लिए। चाय भी आप बनाएं तो चाय की पत्ती, विंटर्स में चाय खूब बननी है, एक कटोरा बना के रख लो, जिसमें डेली आपको छन्नी से छान के उसमें डालना है, फिर वो धूप में रख दो लेकिन, ताकि उसमें स्मेल वगैरह नहीं रहे, तो उसको भी आप प्लांट्स में डाल सकते हैं पॉट में। यही छोटी छोटी सी चीजें हैं। हमने रेलवे क्वार्टर में खूब गार्डनिंग करी है। और झाड़ू तो सुबह ही लग चुकी थी, पोछा शुभी ने लगा दिया, तो ये बड़ा ही मुझे रिलैक्स हो गया। आज का दिन ज्यादा काम वाला नहीं था मेरे लिए, खूब आराम जैसा लग रहा है मुझे, क्योंकि जब वो पूरा पूरा काम होते हैं ना तब ज्यादा, आज जैसे ज्यादा कपड़े नहीं थे, बस डेली वाले कपड़े थे, वो वहीं के वहीं, जहाँ हमारा बेडरूम है तो बालकनी है वहीं पहने हुए ब्लू वाला स्टैंड वहीं रखा है, जो एक लिया था ऑनलाइन स्टैंड कपड़ों के लिए, और वॉशिंग मशीन भी वहीं रखी है उसी बालकनी में, तो वो उधर वाला काम, ये दरवाज़ा इसलिए भिड़ा है, शुभम अब अपनी क्लास के लिए बैठा है। तो अब मैं सेक रही हूँ गोभी के पराठे, क्योंकि शुभी को लगी है भूख। एक बजे के टाइम पे हमारे यहाँ लंच टाइम होता है, हमारे यहाँ काफ़ी चीज़ों का फिक्स टाइम है। रात वाला जो बोलती हूँ आठ से साढ़े आठ के बीच, कभी कभार इधर उधर टाइम हो जाए, वो एक आध दिन की बात है। जैसे लंच टाइम एक से डेढ़ बजे तक, दो बजे तक तो मतलब समझो बस अति हो गई ऐसे। तो खाने का टाइम हो गया है, दूध दूध सैंडविच खाए थे शुभी ने सुबह पापा के साथ। अब रायता निकाल रही है अपने लिए, शुभी को रायता बहुत पसंद है, और मैं गरम गरम पराठे सेक के खिला रही हूँ उसको। और शुभम कह रहा है कि वो क्लास खत्म हो जाए तो उसके बाद खाएगा, तो ठीक है। मैं ये भी नहीं करती कभी कि अब वो जब वो आएगा तब उसे सेक के देंगे ना। <laughs> भले मैं शुभी को गरम खिला दूँ, शुभी और शुभम के लिए बना के कैसरोल में रख दूँ और फिर वो खाएगा, जबकि वो जान गए, अब बड़े हो गए, कहता है कि आप मतलब मेरे लिए भी गरम बनाएगा कि दीदी को आपने गरम बनाया। मैंने बोला ना झगड़े वाली छोटी छोटी चीजें कर रहता है ना वो बच्चों का आपस में, तो मेरे से बोलेगा कि आपने दीदी को गरम बनाया था, तो मैं साफ कह देती नहीं दीदी को अभी मांगा है तो मैं अभी बना रही हूँ दीदी के लिए, तो गरम इसलिए खा रही है क्योंकि मैं अभी बना रही हूँ, <laughs> तुम अभी नहीं खा रहे हो तो मैं बना के कैसरोल में रख दूंगी। तो फिर बोला अच्छा ठीक है क्लास खत्म होते मैं आऊंगा फिर खा लूंगा। तो मैंने कहा ठीक है मैं बना के रखती हूँ, तब तक बना ही रही हूँ, फिर वो आएगा और फिर वो खाएगा। तो बस बाकी हंसी मजाक ही, बाकी तो ये सब पूरे टाइम एक दूसरे के साथ ही रहते हैं, एक दूसरे के बगैर रह नहीं सकते। वो अगर जरा सा भी कहीं बिल्डिंग में किसी के पास खेलने भी चली जाए तो दीदी कहाँ है, दीदी कहाँ है, मतलब एक दूसरे के बगैर भी नहीं रह सकते हैं और छेड़छाड़ भी चालू रहती है। टीवी सीरियल में और रिमोट का तो सबसे ज्यादा मुद्दा वही है, उसे जो देखना है उस वक्त उसे वो नहीं देखना है। शुभी को तारक मेहता देखना है तो उसको कपिल शर्मा देखना है। तो बस ये है कि चैनल बदलो वाले <laughs> काम रहते हैं। अब शुभी को मैं दे रही हूँ। अभी अच्छा है खाने पे एक बच्चा टेबल पे बैठता है ना तो बड़ा आरामदेह को शुभी ने लगा लिया अपने मन की। अगर इस टाइम पे शुभम होता तो वो कहता अभी ये वाला चैनल लगाओ या कोई मूवी लगा दो, तो दीदी को तो <laughs> यही देखना है तारक मेहता, ये एक मसला है। मुझे तो कोई खास फर्क नहीं पड़ता टीवी का। तो बस शुभी खा रही है, तारीफ कर दी शुभी ने, गरम गरम पराठे बहुत बढ़िया हैं और गोभी के पराठे, मूली के पराठे, स्टफ्ड पराठे बनाने में भी बढ़िया रहता है, एक शॉर्टकट वाला काम हो जाता है और फैमिली में लोग अच्छे से खाते हैं मन से, बस गर्म होने चाहिए। तो बना के दे रही हूँ मैं शुभी को, बाकी के बना के रखेंगे। और बहुत सारी चीज़ों की लिस्ट है तैयार कि ये बनाओ वो बनाओ। भरता शुभी को बहुत पसंद है, भरता की एक रिक्वेस्ट भी है कि वो महाराष्ट्र स्टाइल वाला भरता बनाए खानदेशी, और वो बनाना है मुझे, उसके लिए वांगे चाहिए। जिस दिन ऐसे ठेले से निकलेंगे ना सुबह के समय आवाज़ आएगी तब मैं ले लूंगी, क्योंकि ताज़े बड़े वाले भरते चाहिए, बैगन चाहिए भरते के लिए। और शुभम भरता नहीं खाता, वो भी सोचना पड़ता है। उनका सुबह सुबह टिफिन रहता है। रात के टाइम पे सब एक साथ बैठते हैं, इसीलिए ज़्यादातर मैं डिनर की शूटिंग करना पसंद करती हूँ।
एक साथ बनता है, उनका टिफ़िन हो गया। अब देखो वो तब लेके गए, अब शुभी अब खा रही है बनते बनते फिर मैंने लास्ट में बना के रख ली अपने और शुभम के लिए भी। तब तक शुभम बोला कि मैं आ रहा हूँ। और अब मैं और शुभम खाएँगे तो मैं हम दोनों की प्लेट लगा रही हूँ। और बस रायता में काम चल जाता है। शुभम है कि उसको सॉस चाहिए। अभी हस्बैंड होंगे, उनको चटनी चाहिए रहती है। तो सर्दी के दिनों में चटनी तो मतलब ऐसा लगता है बना के रखो, दो तीन बार खिलाओ सबको <laughs> जो चटनी मांगे। अब हरा धनिया इतना आ रहा है ना इन दिनों तो अब रात में मैं चटनी ज़रूर बना के रखूँगी, क्योंकि हस्बैंड कुछ भी नाश्ता या खाना खाएँ, चटनी है क्या मीनू? और शुभम को सॉस चाहिए होता है टेबल पर, और मैं और शुभी तो रायता दही सफिशियंट है हम लोगों को, और हमें कुछ नहीं चाहिए होता। <laughs> बस आज का ब्लॉग मैं यही ख़त्म करना चाहती हूँ, और थैंक यू. मैं जा रही हूँ आराम करने आज, फिर दोपहर में मैं सोऊँगी थोड़ी देर, फिर अच्छा लगेगा, फ्रेश लगता है। फिर शाम को देखो शूटिंग करूँगी कि नहीं।